हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आप सभी लोगों का Excel की टॉप 50 फार्मूला सीरीज़ में। Excel के टॉप 50 फार्मूले का पार्ट नंबर थ्री है और इस क्लास के अंदर हम लोग टोटल चार फार्मूले सीखने वाले हैं जो कि Excel में आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आप Excel सीख रहे हैं तो ये चारों फार्मूले आपको ज़रूर पता होना चाहिए। इस क्लास के अंदर हम लोग transpose formula, rand between formula, power formula और Rand फार्मूला, ये टोटल चार फार्मूले विथ एग्जाम्पल से सीखेंगे। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है गुलाब और आप देख रहे हैं Gulab Guru computer smart class. Video पसंद आएगा तो LIKE, SHARE और SUBSCRIBE तो आप ज़रूर करिएगा। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि इस वीडियो के अंदर हम लोग टोटल चार फार्मूले सीखेंगे, वो भी प्रैक्टिस के साथ, यानी एग्जाम्पल के साथ मैं आपको सिखाऊंगा कि किस तरीके से आपको इन फार्मूलों को यूज़ करना है और कहां-कहां पर ये काम आते हैं। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं Power फार्मूले के बारे में। तो देखिए, Power फार्मूला हमारा तब काम आता है जब हमें किसी संख्या का Power निकालना हो। जैसे कि अगर पाँच के Power पाँच अगर आपको निकालना हो तो आप इस फार्मूले से निकाल सकते हो। पाँच के Power दस का अगर रिजल्ट निकालना हो तो आप इस फार्मूले से निकाल सकते हो। तो जिस तरीके से हम लोग स्कूल और कॉलेज में Power निकालते थे उसी तरीके से यहाँ पर भी निकालेंगे, बस यहाँ पर फार्मूला काम करेगा, हम लोग ज़्यादा काम नहीं करेंगे। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कि आप Power फार्मूले को कैसे यूज़ करोगे। तो इसके लिए सबसे पहले तो आपको कीबोर्ड में इक्वल बटन को दबाना है। इक्वल बटन को दबाने के बाद जो है आपको लिखना है Power. जैसे ही आप Power लिखोगे तो Power फार्मूला यहाँ पर आ जाएगा। इसके बाद टैब बटन को दबाइए, ये जो है फार्मूला एक्टिव हो जाएगा। इसके बाद आपसे पूछा जा रहा है नंबर, आप किस नंबर का जो है Power करना चाहते हैं। तो हम जो है यहाँ पर फाइव टाइप कर देते हैं। फाइव टाइप करने के बाद आपको कॉमा लगाना है। फाइव की कितनी Power आप निकालना चाहते हैं, जैसे पाँच के Power दो निकालना चाहते हैं या पाँच के Power तीन का रिजल्ट निकालना चाहते हैं या पाँच के Power पाँच का रिजल्ट निकालना चाहते हैं, आप कितनी Power निकालना चाहते हैं वो आपको बताना है। तो हम जो है सबसे पहले पाँच की Power दो का रिजल्ट देखते हैं कि Excel हमें सही बताता है कि नहीं। इसके बाद जो है हमें ब्रैकेट को बंद कर देना है। बस हमें इतना छोटा सा फार्मूला लगाना है। इक्वल बटन को प्रेस करना है, Power लिखना है, टैब बटन से इसको एक्टिव कर लेना है। किस संख्या का Power निकालना चाहते हैं वो संख्या सबसे पहले आपको लिखनी है और उस संख्या का कितना Power निकालना चाहते हैं वो आपको टाइप करना है। इसके बाद एंटर की को प्रेस करना है। पाँच के Power दो करोगे तो पचम पच्चीस होता है, इसलिए देखिए यहाँ पर रिजल्ट आ गया है। इसी तरीके से मैं एक और संख्या का आपको निकाल करके दिखा देता हूँ। वैसे ये बहुत आसान है, आपको अच्छे तरीके से समझ आ गया होगा कैसे यूज करना है। तो हम यहाँ पर दोबारा से लिखेंगे Power, इसके बाद जो है टैब बटन से इसको एक्टिव कर लेंगे। नंबर हमसे पूछ रहा है तो हम यहाँ पर नंबर जो है फाइव ही इस बार भी डालते हैं, लेकिन हम यहाँ पर कॉमा लगा करके फाइव के Power फाइव टाइप करेंगे, यानी पाँच के Power पाँच। तो इसके बाद ब्रैकेट को बंद करेंगे, ये हमारा फार्मूला कंप्लीट हो गया है। एंटर की को प्रेस करेंगे तो देखिए अगर आप पाँच के Power पाँच का रिजल्ट निकालोगे तो कुछ इतना आएगा, आप इसे निकाल करके देख सकते हो। अब बात करते हैं अगले फार्मूले के बारे में। तो ये फार्मूला तब हमारे काम में आता है जब हमें कोई एक रैंडम संख्या को ऑटोमेटिक इंसर्ट कराना होता है। देखिए जीरो से लेकर के एक के बीच में कोई भी संख्या आप जो है इस फार्मूले से Excel में प्रैक्टिस के लिए इंसर्ट करा सकते हो। मैं आपको इसे इंसर्ट करा के दिखाता हूँ, तब आपको अच्छे तरीके से समझ आएगा। ध्यान आपको ये देना है कि जब आप ये फार्मूला यूज करोगे तो जीरो से लेकर के एक के बीच की ही संख्या आएगी, ना ही एक के ऊपर की कोई संख्या होगी, ना ही जीरो से कोई नीचे की संख्या होगी। तो इस फार्मूले को यूज करने के लिए हमें इक्वल बटन को प्रेस करना है और यहाँ पर टाइप करना है Rand. इसके बाद जो है टैब बटन से इसको एक्टिव कर लेना है और इसके बाद जो है आपको ब्रैकेट को बंद कर देना है। बस छोटा सा फार्मूला है, ये आपको एक ही बार में समझ आ जाएगा। बस यही आपको करना है, आप ये देख लीजिए। इसके बाद एंटर की को प्रेस करना है तो आप देखोगे कि ना ही ये संख्या जीरो से छोटी है और ना ही ये संख्या एक से बड़ी है। Rand का मतलब कोई भी एक रैंडम नंबर यहाँ पर इंसर्ट करा सकते हो और आप इस नंबर को चाहे जितना भी बड़ा कर लो, लेकिन एक संख्या दो बार हो सकती है, तीन बार हो सकती है, दस बार हो सकती है, लेकिन एक आएगा ही नहीं, ठीक है। एक संख्या दोहरा जाएगी चलेगा, तेहरा जाएगी चलेगा, दस बार हो जाएगी चलेगा, लेकिन एक भी नहीं आएगा और ना ही जीरो से नीचे आएगा, ठीक है। तो आप ये देख लीजिए, यहाँ पर हमने इतनी संख्या इंसर्ट कराई लेकिन कोई भी इसमें एक नंबर नहीं है और ना ही कोई जीरो से नीचे है। तो ये फार्मूला हमारे तब ज़्यादातर काम में आता है जब हम किसी को कोई चीज़ समझा रहे हैं और हमें जल्दी से कोई डेटा की ज़रूरत है, तो हम इस तरीके से कोई भी नंबर इंसर्ट करा करके कुछ भी बताना चाहें आराम से किसी को समझा सकते हैं। अब बात करते हैं अगले फार्मूले के बारे में, तो इसको हम करते हैं डिलीट। अगला फार्मूला इससे मिलता जुलता है। अगला फार्मूला कहता है Rand बिटवीन, यानी कि आपको नंबर तो मिलेंगे ही लेकिन बिटवीन बीच के नंबर मिलेंगे। आप यहाँ पर तय कर सकते हो कि हमको 10 से लेकर के 50 के बीच में नंबर इंसर्ट कराने हैं। ये भी फार्मूला हमारे तब ज़्यादातर यूज में होता है जब हमें जो है कुछ ऐसा जल्दी से डेटा बनाना है जिसका एग्जाम्पल देके अगर हम कोचिंग इंस्टीट्यूट वगैरह में पढ़ा रहे हैं तो लोगों को समझा सके, या फिर कोई व्यक्ति हमसे कुछ Excel में पूछ दिया है और हमें उसे कुछ चीज़ें समझानी है तो हम इस फार्मूले का यूज करके एक डेटा इंसर्ट करा लेंगे और उस डेटा के बेस पर जो भी वो व्यक्ति हमसे पूछ रहा है उसे आसानी से समझा सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पर छोटा सा डेटा बना करके आपको दिखा देता हूँ, तब आपको अच्छे तरीके से समझ आएगा। मैं यहाँ पर लिखता हूँ जनवरी और इसके बाद लिखता हूँ फैब, इसके बाद लिखता हूँ मार्च, ठीक है। मैंने तीन ही यहाँ पर मंथ लिखे हैं। इसके बाद मैं यहाँ पर फार्मूला आपको लगा करके दिखा देता हूँ। मुझे जो है तीन महीने की सेल्स की रिपोर्ट बनानी है और किसी को उससे समझाना है, तो मैं क्या करूँगा, सबसे पहले इसका नाम लिख दूंगा। इसके बाद यहाँ पर इक्वल बटन दबा करके यहाँ पर Rand बिटवीन फार्मूले को यूज कर लूंगा। अब मैं यहाँ पर वो नंबर डालूंगा जिन नंबर के बीच में जो है यहाँ पर मुझे नंबर चाहिए। तो मैं यहाँ पर बता देता हूँ कि 5000 से कॉमा लगा करके 10,000 के बीच में नंबर आने चाहिए। तो हम यहाँ पर जो है 5000 पहले हमने टाइप कर दिया कि पाँच हज़ार कम से कम रहे और ज़्यादा से ज़्यादा दस हज़ार के बीच में ही नंबर आए इसके अंदर। अब ये Excel समझ गया है, इसको ब्रैकेट को बंद कर दीजिए। बस यही छोटा सा फार्मूला लगाना है, आप इसे देख लीजिए। Rand बिटवीन टाइप करिए, इक्वल बटन को दबाने के बाद Rand बिटवीन और सबसे छोटी संख्या लिखिए और सबसे बड़ी संख्या, यानी इन दोनों संख्याओं के बीच की संख्याएं ही इंसर्ट होगी। ना ही दस हज़ार के ऊपर कोई संख्या आएगी, चाहे आप पूरा Excel का सीट भर दो, और ना ही पाँच हज़ार के नीचे की कोई संख्या आएगी। एक संख्या दो बार हो जाएगी वो चलेगा, दस बार हो जाएगी चलेगा, सौ बार हो जाएगी चलेगा, लेकिन इसके ऊपर की संख्याएं और इसके नीचे की संख्याएं नहीं आएंगी। इसके बाद एंटर की को प्रेस करेंगे तो देखिए पहली संख्या हमारे पास आ चुकी है और हम जो है इसको इस तरीके से ड्रैग करेंगे और इस तरीके से ड्रैग करके हमारे पास डेटा आ जाएगा और जो भी हमको समझाना होगा हम आराम से जो है किसी भी व्यक्ति को समझा सकते हैं। तो एक एक नंबर टाइप करते तो ज़्यादा समय लगता, लेकिन हमने जो है इस फार्मूले से कुछ यहाँ पर रैंडम नंबर जो है इंसर्ट करा दिए हैं, जिनकी मदद से हम किसी को भी कुछ समझाना चाहें तो आराम से समझा सकते हैं। तो ये जो तीनों फार्मूले हैं ये आपको अच्छे तरीके से समझ आ गए होंगे। अब बात करते हैं सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट फार्मूले के बारे में, जो कि है Transpose. Transpose को आपको अच्छे तरीके से समझना है। तो सबसे पहले जो है मैं इसे सेलेक्ट करता हूँ पूरा का पूरा और इसे जो है डिलीट बटन से डिलीट कर देता हूँ। सब कुछ यहाँ से हट चुका है। देखिए Transpose फार्मूला तब हमारे काम में आता है जब हमने डेटा को वर्टिकली लिख दिया है, उसे हॉरिजॉन्टली कन्वर्ट करना है। यानी कि आप ये चाहते हो नेम डिपार्टमेंट सैलरी जो है इस वाले सेल में आ जाए इस साइड में, और ये जो वर्कर के नाम है ये सारे के सारे इधर आ जाए, सैलरी जो है सारे के सारे इधर आ जाए और डिपार्टमेंट जो है सारे के सारे इधर इस साइड में आ जाए। यानी आपने कोई डेटा वर्टिकली बनाया है उसको डायरेक्ट आप हॉरिजॉन्टली कन्वर्ट करना चाहते हो, या फिर आपने कोई ऐसा डेटा हॉरिजॉन्टली बनाया है और आप उसको वर्टिकली कन्वर्ट करना चाहते हो तो Transpose फार्मूला काम आता है। और मैं आपको बता दूं कि Transpose फार्मूला एक तो मैं फंक्शन से बताऊंगा ही, साथ में इसको एक और तरीके से आपको इस्तेमाल करना सिखाऊंगा। दोनों तरीके में से जो आपको पसंद आएगा आप उसे यूज कर सकते हो। तो Transpose फार्मूले को यूज करने से पहले हमें जो है इनको सेल को काउंट कर लेना है कि ये जो सेल में लिखे हुए हैं ये कितने सेल में है, उतना ही सेल हमको इधर भी सिलेक्ट करके इसमें फार्मूला लगाना होगा, तभी जो है एग्जैक्ट काम करेगा। अगर आप सेलेक्ट करके नहीं लगाते हो तो ये एग्जैक्ट काम नहीं करेगा। पहले तो मैं आपको बिना सेलेक्ट करके लगा के दिखाता हूँ, फिर सेलेक्ट करके भी लगा के दिखाऊंगा। इक्वल बटन मैंने दबाया और यहाँ पर जो है मैं Transpose लिखता हूँ। टैब बटन से इसको एक्टिव कर लेते हैं और इसके बाद जो है यहाँ पर क्लिक करके इसको जो है पूरा का पूरा सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद जो है ब्रैकेट को बंद करेंगे और कंट्रोल शिफ्ट और एंटर की को प्रेस करेंगे तो देखिए नेम ही सिर्फ आया है, ये डिपार्टमेंट और सैलरी नीचे नहीं आई है। और अगर हम ड्रैग करते हैं तब भी देखिए यहाँ पर ये नहीं आ रहा है, जबकि ये उठा लिया है। हमने जो है इसे Transpose किया है। Transpose का मतलब यह है कि नेम आए, इसके बाद डिपार्टमेंट आए, सैलरी आए, यानी जो हमारा हॉरिजॉन्टली डेटा है वो वर्टिकली में आ जाना चाहिए, लेकिन यहाँ पर तो वर्टिकली में ही आ रहा है, तो इस तरीके से ये काम नहीं करेगा, ठीक है। अभी देखिए आपको क्या करना है, अब मैं जो आपको बता रहा हूँ उसे ध्यान से आप समझिए। जितना हमारा ये सेल में डेटा है, तीन सेल में है तो तीन सेल हमें यहाँ पर सेलेक्ट करना है। देखिए यहाँ पर हमारा पहले में जो है नेम आएगा, दूसरे में डिपार्टमेंट आएगा, तीसरे में सैलरी रहेगी। अगर इसी तरीके से और भी हेडिंग रहती तो हम यहाँ पर और भी सेल सेलेक्ट करते, ये आपको ध्यान देना है। सेल सेलेक्ट करने के बाद अब आपको इक्वल बटन को प्रेस करना है। इक्वल बटन प्रेस हो गया है। अब यहाँ पर आपको लिखना है Transpose. Transpose लिखने के बाद इसको एक्टिव कर लेना है और इसके बाद जो है ये वाला इस तरीके से रेंज दे देनी है यहाँ से लेकर के यहाँ तक। और इसके बाद जो है ब्रैकेट को बंद करना है और अब जो है आपको इतना फार्मूला लगाने के बाद कंट्रोल बटन को दबाना है, शिफ्ट बटन को दबाना है और इसके बाद एंटर की बटन को दबाना है। जैसे ही आप कंट्रोल शिफ्ट और एंटर बटन को दबाओगे तो देखिए यहाँ पर नेम, डिपार्टमेंट, सैलरी जो हॉरिजॉन्टली था हमारा वो वर्टिकली यहाँ पर कन्वर्ट होकर के आ गया है। आप ये देख सकते हो हमने जो है अपने डेटा को Transpose कर दिया है। समझ में आ रहा है किस तरीके से करना है? फिर से जो है मैं आपको एक बार और बताता हूँ, तब आपको और अच्छे से समझ आ जाएगा। इस बार जो है हम ये जो हमने फार्मूले लिखे हैं इसके अंदर Transpose लगा करके आपको दिखाते हैं। तो सबसे पहले जो है जितनी सेल है उतनी सेल हम यहाँ पर जो है सेलेक्ट कर लेंगे। चार सेल है तो हमने चार सेल सेलेक्ट कर ली है। इसके बाद कीबोर्ड से इक्वल बटन को प्रेस करेंगे और यहाँ पर लिखेंगे Transpose, इसको एक्टिव कर लेंगे और इसके बाद जो है आपको इस तरीके से रेंज दे देनी है जितने में हमारा डेटा है और इसके बाद जो है ब्रैकेट को बंद करना है, कंट्रोल शिफ्ट और एंटर बटन को दबाना है। इतना समझ में आया? देखिए इक्वल बटन को प्रेस करिए, Transpose फार्मूला लगाइए, इसके बाद ये जो है अरे दे दीजिए। अरे का मतलब कि जहां पर आपका डेटा है उसको सेलेक्ट कर लीजिए पूरा। इसके बाद ब्रैकेट को बंद कर लीजिए, कंट्रोल शिफ्ट एंटर बटन को दबाइए। तो देखिए अब जो है जो हमारा इस तरीके से वर्टिकली था वो जो है हमारा हॉरिजॉन्टली कन्वर्ट हो चुका है। आप ये देख सकते हो कुछ इस तरीके से आ गया है। अब मैं जो है आपको इस पूरे डेटा में जो है इसको लगा करके दिखाता हूँ ताकि आपको ये आइडिया लग जाए कि पूरा डेटा में आप कैसे इसको लगाओगे। फिलहाल अभी मैंने आपको तोड़ तोड़ के समझाया है, लेकिन पूरे डेटा में आप कैसे लगाओगे ये भी हम लोग सीखेंगे। तो इसके लिए मैं सबसे पहले इसे डिलीट कर देता हूँ। Transpose फार्मूला लगाने से पहले यहाँ पर आपको एक चीज़ का ध्यान देना है कि जितने आपके कॉलम हैं, जैसे कि हमारे तीन कॉलम में जो है हेडिंग है, तो हम तीन रो इधर सेलेक्ट करेंगे क्योंकि कॉलम वाला डेटा रो में आएगा। और जितनी रो में आपका डेटा है, जैसे कि एक रो ये है और यहाँ तक आने के बाद टोटल इक्कीस रो है, ऊपर वाली एक खाली है, इक्कीस रो में डेटा है, तो हम इक्कीस इस तरीके से कॉलम सेलेक्ट करेंगे क्योंकि रो का डेटा कॉलम में जा रहा है। तो जितना हमारा रो में डेटा है उतना हम कॉलम सेलेक्ट करेंगे और जितना हमारा कॉलम में डेटा है उतनी हम रो सेलेक्ट करेंगे। अगर आपको ये आइडिया नहीं लग पा रहा है कि आप कहाँ तक सेलेक्ट करोगे तो आपको एक छोटा सा काम करना है कि इसको जो है काउंट कर लेना है, ठीक है। थोड़ा सा समय लगा के आप इसको काउंट कर लीजिए। इसके बाद वाला जो तरीका मैं आपको बताऊंगा वो इससे भी ज़्यादा आसान होगा। तो फिलहाल फंक्शन की बात हो रही है, फार्मूले की बात हो रही है, तो फार्मूला भी आपको लगाना आना चाहिए। तो मैं जो है इसे काउंट करके सेलेक्ट कर लेता हूँ। तीन हम यहाँ पर आएंगे और इसके बाद जो है इस तरीके से जाने के बाद हम पूरा यहाँ तक सेलेक्ट करेंगे।
ये हमारा 21 तक हो गया है। मुझे कैसे आइडिया लगा, देखिए यहाँ पर मैंने एक छोटी सी बिंदी बना दी थी 21 को काउंट करने के बाद, तो मुझे आइडिया लग गया है। 21 हमारी रो में डेटा था तो हमने 21 कॉलम को सेलेक्ट कर लिया है और साथ में जो है तीन हमारे कॉलम में डेटा था तो हमने तीन रो सेलेक्ट कर लिया है। इतना समझ में आ गया आपको। अब आपको क्या करना है, इक्वल बटन को प्रेस करना है। इक्वल बटन को प्रेस करने के बाद आपको लिखना है Transpose. जैसे ही आप लिखोगे और इसके बाद Transpose लिखने के बाद इसको एक्टिव कर लीजिए। अरे में आपको जो है पूरी टेबल को सेलेक्ट करना है। पहले कॉलम पे आप क्लिक करिए पहले वाले सेल में और इसके बाद नीचे की साइड में आ जाइए, शिफ्ट बटन को दबा लीजिए और लास्ट वाली सेल में क्लिक कर दीजिए तो पूरा जितना भी डेटा आपका रहेगा पूरा का पूरा सेलेक्ट हो जाएगा। अब जो है इसके बाद आपको ब्रैकेट को बंद करना है और कंट्रोल शिफ्ट और एंटर, मैंने आपको बताया है कि कंट्रोल शिफ्ट और एंटर तीनों एक साथ दबाना है, तो हम दबाते हैं कंट्रोल शिफ्ट और एंटर। जैसे ही हमने दबाया तो आप देखोगे कि ये जो हमारा वर्टिकली डेटा था वो Transpose होकर के हॉरिजॉन्टली यहाँ पर आ गया है। आप पूरा का पूरा डेटा देख सकते हो जितना हमने सेलेक्ट किया था, सभी के नाम से सभी का डिपार्टमेंट और सभी की सैलरी भी यहाँ पर आई है। अगर आप सेलेक्ट नहीं करते तो एरर बताता यहाँ पर, इसीलिए आपको जो है सेलेक्ट करके ही यहाँ पर अप्लाई करना है। अब देखिए Transpose फार्मूला तो आप इस तरीके से लगा सकते हो, लेकिन अगर आपको जो है ये थोड़ा सा डिफिकल्ट लग रहा है तो आप एक छोटी सी ट्रिक यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हो जो कि Excel में ही दी गई होती है। उस ट्रिक को करने के लिए आपको कोई भी जो है सेल को पहले सेलेक्ट नहीं करना होगा। उसके लिए आपको क्या करना है कि यहाँ पर पहले जो है आपको पूरा का पूरा इसको सेलेक्ट कर लेना है जितना भी आपका डेटा है, ठीक है। डेटा को सेलेक्ट करने के बाद इस पर राइट क्लिक करके इसको कॉपी कर लीजिए और जहाँ पर भी आप इसको Transpose करना चाहते हैं वहाँ पर आइए, राइट क्लिक करिए, यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा पेस्ट स्पेशल का, इस पर क्लिक कर दीजिए पेस्ट स्पेशल पर और यहाँ पर आपको जो है Transpose का ऑप्शन मिल जाएगा। आप इस पर क्लिक करके ओके कर दीजिए। कुछ भी नहीं करना पड़ा, सारा का सारा डेटा हमारा Transpose हो गया है। लेकिन इसमें और इसमें थोड़ा सा फर्क है, ये आपको ध्यान देना है। फर्क क्या है वो मैं आपको बता देता हूँ। जैसे कि देखिए ये है नेम में जो है राकेश का जो डेटा है, ये राकेश का डेटा बारह हज़ार रुपये सैलरी है, तो मैं बारह हज़ार से इसको आठ हज़ार कर देता हूँ, ठीक है। आठ हज़ार जैसे हमने किया, बाहर क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पर जो है जो हमने फार्मूले से Transpose किया है उसका भी आठ हज़ार हो गया है, ठीक है। यहाँ पर देखिए इसका भी आठ हज़ार हुआ है, लेकिन जो हमने कॉपी पेस्ट किया है उसका आठ हज़ार नहीं हुआ है, ये डिफरेंट यहाँ पर है। तो अगर आप जो है प्रिंट के लिए कर रहे हो तो आप फार्मूले से करेंगे तो और भी अच्छा रहेगा, ताकि अगर आप यहाँ पर जो है कोई डेटा चेंज करें तो ऑटोमेटिक यहाँ पर हो जाए, वरना आप पहले से ही डेटा को सही तरीके से कस्टमाइज कर लें, कोई भी एडिटिंग वगैरह ना करना हो, फिर आप उसे जो है Transpose करके प्रिंट कर सकते हैं। फिलहाल इस वीडियो के अंदर मैंने आपको टोटल चार फार्मूले बताए हैं और ये चारों फार्मूले आपको ज़रूर पता होना चाहिए और बहुत ही काम के हैं। कहीं ना कहीं आपको Excel में काम करते वक्त इनकी ज़रूरत पड़ ही जाती है। फिलहाल आज की वीडियो आपको कैसी लगी नीचे कमेंट करके ज़रूर आप बताइएगा। जय हिंद, वंदे मातरम आप लोग नहीं लिखते हैं, अगर इंडिया से हो तो ज़रूर लिखिए, मुझे बहुत अच्छा लगता है। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ भी इस वीडियो को शेयर करिए ताकि उनका भी फ़ायदा हो सके। और चैनल पर अगर पहली बार हो, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो बहुत बड़ी गलती कर रहे हो और सब्सक्राइब करो। सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री होता है। मिलेंगे फिर एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।